इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि अगर आपके मुबाइल में फोटो का जो एप है वो वर्क नहीं कर रहा है तो इसका क्या सोलूसन है तो इस वीडियो को आप सुरू से लाश्ट टक देखते रहें तो आपको क्या करना है कि आपको चले जाना है सिंपली अपने मुबाइल के सेटिंग में तो यहाँ पे आपको मुबाइल का सेटिंग मिल जाता है और सेटिंग में जाने के बाद आपको क्या करना है कि आपको चले जाना है स्क्रॉल डाउन करके यहाँ पे आपको मिलता है ए बिलता है फोटो तो आपको इस पर क्लिक करना है फोटो और यहां पर जैसे आप फोटो पर जाते हैं तो इसके बाद आपको क्या करना है कि यहां पर आपको क्लियर डाटा पर जाके क्लियर कैच करना है और ओके करना है और इसके बाद उपर सबसे उपर इस्टोरिज देख र आपको परमीशन पर जाना है और यहां पर परमीशन अगर आपका दीने होगा तो अलाव कर देंगे और यहां पर फाइल सेंड मीडिया का भी परमीशन अगर दीने होगा तो अलाव कर देंगे इसके बाद यहां पर फोन है इसे भी अलाव कर देंगे और इसके बाद आपको क कर देंगे और इसके बाद सबसे important setting क्या है कि यहां पर restricted data uses तो इस पर जाना है इन तीनों को uncheck करके आपको इन तीनों को check करके एक बार check कर देना है बैक आ जाना है और बैक आने के बाद आपको क्या करना है एक बार अपने play store में जाकर photos app को up to date कर देंगे और up to date करने के बाद अपने mobile को एक बार switch off करके on करेंगे तो आपका mobile जो है mobile में photos app है वो work करेगा और open भी होगा इसका यही solution है अगर video यहां पर अच्छा लगे तो video को like करने और channel को subscribe करने और अपको पर स्वेंगे अगरु को एक बार अपका करने